इतना हम जान चुके हैं अब कि अगर मेरे पास कोई circle है तो उसका सर्कमफेरेंस, उसके सर्कमफेरेंस को अगर मैं उसके डायामीटर से डिवाइड करूँ तो मुझे एक कांस्टेंट मिलेगा जिसकी वैल्यू हम लोग पाई कहते हैं। यहाँ से इस रिलेशन को मैं थोड़ा बहुत इधर उधर कर दूँ तो यहाँ से मैं कह सकता हूँ कि हमारा सर्कमफेरेंस है वो पाई टाइम्स डी के बराबर होगा। अब अगर इस डायामीटर को मैं टू टाइम्स रेडियस से रिप्लेस कर दूँ तो मेरा सर्कमफेरेंस आ जाएगा टू पाई आर के बराबर, टू पाई आर. तो ये तो थी हमारी सर्कमफेरेंस की बात। अब हम circle के area का बात करते हैं कि इस circle ने आखिर जगह कितनी ली हुई है। एक्चुअली में मुझे नहीं पता कि इस circle के area को कैसे कैलकुलेट किया जाए, क्योंकि आज तक मैंने जितने भी फिगर्स देखे हैं वो या तो ट्रायंगल है या रेक्टेंगल है या स्क्वायर है, ये उनमें से कुछ भी नहीं है। तो क्वेश्चन मेरे दिमाग में ये है कि मैं इस circle के area को कैलकुलेट कैसे करूँ। एक चीज़ मुझे पता है कि अगर मेरे पास कोई कॉम्पोजिट फिगर दिया रहता है, जैसे फॉर एग्जांपल कुछ ऐसा फिगर अगर मेरे पास है, जैसे कोई रैंडम फिगर उठा लेते हैं कुछ ऐसा, और इसका अगर मुझे area कैलकुलेट करना है तो मैं इसे छोटे-छोटे ऐसे फिगर्स में डिवाइड करूँगा जिसका area कैलकुलेट करना मुझे आता है। जैसे फॉर एग्जांपल इसको मैं यहाँ से ट्रायंगल बना लूँगा, तो ट्रायंगल का area मुझे पता है half into base into height. फिर यहाँ से मैं एक स्ट्रेट लाइन खींच के यहाँ से एक और ट्रायंगल बना लूँगा। इस area, इस ट्रायंगल का area मैं कैलकुलेट कर सकता हूँ, और इस रेक्टेंगल का area तो मुझे पता ही है कैसे कैलकुलेट करना है। सेम कॉन्सेप्ट हम यहाँ पे अप्लाई करते हैं कि कैसे हम इस circle को कुछ ऐसे फिगर्स में तोड़ें जिसका area हमें पता हो। तो सबसे पहले यहाँ से ये हटा देते हैं। तो मैंने क्या किया, इस circle के अंदर कुछ एक जैसे ट्रायंगल्स बना दिए ताकि मैं इस circle के ज़्यादा से ज़्यादा एरियाज को कवर कर सकूँ। जैसे कि आपको ये पहला वाला फिगर दिख रहा है। इस फिगर में मैंने इस circle को पाँच एक जैसे ट्रायंगल्स में डिवाइड कर लिया है। अब अगर मैं किसी भी एक ट्रायंगल की बात करूँ तो यहाँ से मैं ये देख सकता हूँ कि उसकी साइड का लेंथ, इन दोनों साइड का लेंथ रेडियस के बराबर होगा। हम मान लेते हैं कि उसका ये जो हाइट है वो कुछ ए है और उसका जो ये बेस है वो कुछ बी है। अगर मैं इस ट्रायंगल का area निकालना चाहूँ, इस ट्रायंगल का area, तो मैं कह सकता हूँ कि इसका area है हाफ हाफ इंटू बेस जो कि बी है, हाफ इंटू बेस इंटू उसकी हाइट जो कि ए दी हुई है, ए। ये हो गया एक ट्रायंगल का area, और ऐसे मेरे पास पाँच ट्रायंगल्स हैं, तो इन पाँचों ट्रायंगल्स का area हो जाएगा फाइव टाइम्स इस area के। तो यहाँ से मैं लिख दूँगा कि टोटल area जो कवर्ड है, यानी कि ये वाला area की मैं बात कर रहा हूँ, ये area प्लस ये area प्लस ये area प्लस ये और ये ये टोटल area हो जाएगा five times five times five times half into A B कर देते हैं इसको सीधे। Five times half A B half A B क्या है? ये एक ट्रायंगल का area. तो ये टोटल मुझे दे देगा five by two five by two A B. लेकिन दिक्कत यहाँ ये हो गई कि इतना कवर करने के बाद भी कुछ ऐसे पोर्शंस हैं जो कि अभी कवर नहीं हुए हैं, जो कि आपको यहाँ पे दिख सकते हैं। ये वाला पोर्शन हो गया, या फिर ये वाला पोर्शन हो गया, या फिर इस पोर्शन की बात कर लीजिए, इस पोर्शन की बात कर लीजिए, या फिर ये पोर्शन ले लीजिए। ये एरियाज अभी भी मैंने कवर नहीं किए हैं। तो मैंने थोड़ा और दिमाग लगाया और इस circle को और ज़्यादा ट्रायंगल्स में बांट दिया। जैसे कि इस केस में मैंने इस circle को टोटल सेवन ट्रायंगल्स में सेवन ट्रायंगल्स में बांट दिया। तो एक चीज़ मुझे यहाँ से ये देखने लगी कि ये जो हमारे बचे हुए एरियाज थे, यहाँ पर जो हमारे बचे हुए एरियाज थे वो कम होने लगे। जैसे यहाँ पे बहुत ज़्यादा थे लेकिन यहाँ पे थोड़े से कम होने लगे। तो मैंने बोला कि चलो ठीक है, <laughs> कुछ तो इम्प्रूवमेंट हुई। इसका area हो जाएगा half into A into B, और यहाँ पे टोटल सेवन ट्रायंगल्स है तो इसका टोटल area हो जाएगा सेवन टाइम्स सेवन टाइम्स एक ट्रायंगल के area के, जिसकी वैल्यू थी half half into A into B, base into height. ये बी बेस है और ए हाइट है। तो फाइनली मैं इसको लिख सकता हूँ seven by two, seven by two A B के। तो यहाँ पे फाइव ट्रायंगल्स थे तो हमारा five by two A B हो गया, यहाँ पे सेवन ट्रायंगल्स थे तो हमारा seven by two A B हो गया। अब थोड़ा और इसमें घुसते हैं। यहाँ पे मैंने इसको टोटल टेन ट्रायंगल्स में डिवाइड कर दिया और जैसे ही मैंने वैसा किया, मैंने देखा कि यहाँ पे जो अनकवर्ड पोर्शन है, जिन पोर्शन को मैं कवर नहीं कर पाया, वो और छोटे हो गए, वो और छोटे हो गए और ज़्यादा से ज़्यादा पोर्शन इस ट्रायंगल्स के अंदर कवर होने लगा। तो यहाँ पे अगर मैं इस चीज़ को यहाँ से हटाते हैं पहले, अब अगर मैं यहाँ पे बोलूँ कि अगर किसी एक ट्रायंगल का area मैं निकालना चाहूँ तो हो जाएगा हाफ ए इंटू बी, और यहाँ पे टोटल टेन ट्रायंगल्स हैं, टोटल यहाँ पे टेन ट्रायंगल्स हैं, तो उनका टोटल area हो जाएगा ten times ten times ten times half into A into B, base into height, base B है और हाइट ए है। तो इसको मैं अच्छे से लिख दूँ तो ये हो जाएगा ten by two A B. लेकिन आप सोच रहे होंगे कि अभी भी कुछ पोर्शन तो बाकी है, तब उसका क्या किया जाए। अब एक चीज़ यहाँ से हम बहुत कॉन्फिडेंटली कह सकते हैं कि जैसे जैसे हम ट्रायंगल्स के नंबर बढ़ा रहे हैं, वैसे वैसे जो अनकवर्ड एरियाज हैं वो कम होते जा रहे हैं। तो एक ऐसा सिचुएशन इमेजिन करिए जब आपने इस circle को बहुत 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 सारे ट्रायंगल से कवर कर लिया है।
इस circle को मैंने बहुत बहुत छोटे छोटे ट्रायंगल्स में डिवाइड कर लिया है, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे दो चीज़ें हैं। पहली चीज़ कि किसी भी एक ट्रायंगल को अगर मैं उठा लूँ तो उसके हाइट में, उसके हाइट में क्या फ़र्क पड़ेगा, और दूसरी चीज़, दूसरी चीज़ अगर मैं उस ट्रायंगल के बेस की बात करूँ, उस ट्रायंगल के बेस की बात करूँ तो वो क्या होगा। एक चीज़ यहाँ से क्लियरली ये दिख रही है कि अगर आप इस किसी भी एक ट्रायंगल को बड़े ध्यान से देखें तो उसका जो दोनों साइड है वो रेडियस के बराबर है और उसका जो हाइट होगा वो कुछ ठीक बीचों बीच होगा। लेकिन जैसे जैसे मैं इस ट्रायंगल्स को छोटा करता जाऊंगा, ये ट्रायंगल और सिकुड़ता जाएगा और इसकी जो हाइट है वो उसके साइड के ही बराबर होती जाएगी जैसे जैसे इसको मैं और छोटा करूं। और ये तो खैर मैंने यहाँ पे बना दिया है, मैं आपको ऐसा सिचुएशन इमेजिन करने के लिए बोल रहा हूँ जब बहुत बहुत और बहुत सारे ट्रायंगल्स इसके अंदर हो, तो उस केस में इसकी हाइट इसके साइड के बराबर हो जाएगी और इसके साइड रेडियस के बराबर है, तो हमारी हाइट जो है उस केस में रेडियस के बराबर हो जाएगा। अब बेस की बात कर लेते हैं, तो ये चीज़ भी हमें यहाँ से दिख रही है कि जैसे जैसे मैं नंबर ऑफ ट्रायंगल्स बढ़ाता जाता हूँ वैसे वैसे ये जो बेस है ये बहुत सिकुड़ता जा रहा है, बहुत छोटा होते जा रहा है, छोटा होते जा रहा है। लेकिन अगर मैं यहाँ से ऐड करना शुरू करूँ, इसका बेस ऐड करूँ, इसका बेस ऐड करूँ, इसका बेस ऐड करूँ, तो करते जाऊँ करते जाऊँ करते जाऊँ, तो ये टोटल सारा बेस मिलके मुझे इस circle का सर्कमफेरेंस दे देगा। हालांकि आप ये कह सकते हैं कि ये स्ट्रेट होना चाहिए, लेकिन ये तो सर्कुलर है, तो इसलिए मैंने इस circle को इतने छोटे ट्रायंगल्स में डिवाइड कर दिया है कि इसका जो बेस है वो ऑलमोस्ट एक स्ट्रेट लाइन ही बन जाए। तो उस केस में ये मेरा रफली एक ट्रायंगल बन जाएगा और उन सारे बेसेस को जैसे जैसे मैं ऐड करता जाऊंगा मुझे ये टोटल सर्कमफेरेंस, ये टोटल बाउंड्री मिलते जाएगी। तो मान लेते हैं कि वो कुछ बेस जो है वो स्मॉल बी है, कि ये जो कुछ छोटी सी बेस होगी वो स्मॉल बी है। अब मैं आपसे बोलता हूं कि एक ट्रायंगल का area होगा हाफ इंटू बेस, जिसको हमने बी माना है, इंटू उसकी हाइट, जो कि काफ़ी छोटे होने की वजह से उसके रेडियस के बराबर हो गई है। ये तो एक ट्रायंगल का area हो गया। मान लेते हैं कि ऐसे हमारे पास एन नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं, ऐसे हमारे पास एन नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं, एन नंबर ऑफ ट्रायंगल्स, और एन जो है एक बहुत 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 बड़ी वैल्यू है। तो टोटल area इन सारे ट्रायंगल्स का कितना होगा? एक ट्रायंगल का area into N, N times, यानी कि टोटल मेरे पास आ जाएगा N by two B into R. अब इसको थोड़ा और आगे देखते हैं।
इसको मैं थोड़ा रीअरेंज करके लिख दूं तो ये हो जाएगा मेरे पास r by two into n times b. इस n टाइम्स बी को मैं ब्रैकेट में डाल देता हूं। अब n टाइम्स बी क्या होगा? N टाइम्स बी का मतलब है कि मैंने इस b को n बार जोड़ दिया है, लेकिन वो n टाइम्स बी तो हमारी सर्कमफेरेंस है, इस टोटल बाउंड्री की लेंथ। तो क्या मैं इस n टाइम्स बी को circle के सर्कमफेरेंस से रिप्लेस कर सकता हूं? अगर मैं वो करता हूं तो देखते हैं हमें क्या मिलता है। तो यहां से मुझे मिल जाएगा r बाई टू इंटू, अब circle का सर्कमफेरेंस होता है टू पाई आर, तो एन बी को मैं रिप्लेस कर दूंगा two times pi times r से। न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को में मैं टू से डिवाइड कर सकता हूं, तो ये और ये हट जाएगा, तो फाइनली मेरे पास बच जाएगा r into pi into r, जिसको मैं अगर अच्छे से लिखूं तो लिख सकता हूं पाई आर स्क्वायर. तो जैसे ही मैंने इस circle को बहुत छोटे-छोटे ट्रायंगल से कवर करना शुरू किया, तब मैंने देखा कि इस पूरे circle का area पाई आर स्क्वायर के बराबर आ जाता है, पाई आर स्क्वायर.